हे एवरीवन, तो आज के वीडियो में ओढ़नी से हम हाई टू लो shrug बनाना सीखेंगे, जिसका लुक कुछ इस तरीके से मैंने रेडी किया है और ये प्रिंटेड फैब्रिक से बनाया है और ये दो मीटर के लगभग फैब्रिक में आप बना सकते हो। और देखिए लुक कितना ही प्यारा लग रहा है। आप इसको long gown, skirt, crop top, draping skirt and jeans and top के साथ भी वेयर कर सकते हो और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। लगभग दो मिनट में आप इसे अपने घर पर बना सकते हो किसी भी ओढ़नी से। तो अगर इसकी वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा ऐसी ही डिज़ाइंस को देखते रहने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइस इसके लिए मैंने फैब्रिक को डबल फोल्ड इस तरीके से कर लिया है। तो ये लगभग दो सवा दो मीटर के करीब में आप कपड़ा ले लेना और देखिए कितना कपड़ा है, मेज़रमेंट करके मैं आपको बता देती हूँ। तो इस कपड़े की जो चौड़ाई है ना, यहाँ पे तैंतीस इंच है, यानी थर्टी थ्री इंच चौड़ाई है कपड़े की। तो अभी यहाँ पे इसकी जो लेंथ है ना डबल फोल्ड में, ये मेरी 43 इंच यानी कि 43 इंच हो रही है। तो 43 इंच हमारा इसका डबल फोल्ड है, यानी दो मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा कपड़ा है। और बहुत ही ईजी सी बस हमें स्लिप के लिए कट डालनी है। इसके लिए हमें क्या करना है कि इस फैब्रिक का जो ज्वाइंट वाला हिस्सा है ना और ये खुला वाला है, तो मैं ज्वाइंट वाले को अपने सामने रखती हूँ और फिर मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए ये ज्वाइंट वाला हिस्सा है हमारा और इस साइड खुला हुआ है। तो हमें यहाँ पे ना लेस वर्क करके दिया हुआ था थोड़ा सा ये ओढ़नी में, तो मैंने एक साइड से इसे रहने दिया है और आप बाद में इसमें लेस लगा सकते हो यहाँ पे। तो ऊपर से हमें ज्वाइंट साइड से पंद्रह इंच पे निशान लगा लेना इस तरीके से। एंड यहाँ पर जब हम निशान लगा लेंगे, हर साइज़ के लिए आप चाहो तो पंद्रह ही रख सकते हो या फिर उससे एक आध इंच ज़्यादा भी ले सकते हो। एंड वहीं पर से हमें सीधा फिर से पंद्रह इंच का निशान लगाना है। तो मतलब पंद्रह बाई पंद्रह की मैं बॉक्स टाइप यहाँ पे ड्रॉ कर ली हूँ। एंड जहाँ पे ये निशान लगा है इसके आगे हमें लगभग स्लीव की कटिंग के लिए साढ़े पाँच इंच का निशान लगाना है। इसे आप घटा बढ़ा सकते हो, बाद में कटिंग करने के बाद आप इसे एक बार वेयर करके एडजस्ट कर सकते हो, थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हो और कम भी अपने हिसाब से। तो यहाँ पे हमें कटिंग करनी होती है और थोड़ा सा लीफ शेप में, मतलब पत्ती के शेप में हमें कट करना है इस तरीके से। देखिए मैंने यहाँ पे इस तरीके से निशान लगा लिया है और अभी हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसको कट कर लिया है और कट करने के बाद इसको हमें फोल्ड कर लेना होता है। इसे अंदर की ओर फोल्ड कर लीजिएगा, यानी उल्टे साइड में फोल्ड करेंगे। चलिए मैं बता देती हूँ कैसे फोल्ड करना है। देखिए इस तरीके से कपड़े को लेना है और अंदर की साइड में फोल्ड करना है और इसको रेडी कर लेना है। दोनों एंड्स को, दोनों स्लिप को हम अच्छे तरीके से फोल्ड कर लेंगे अंदर की तरफ। तो चलिए देखते हैं इसके बाद कैसा लुक आया है। इस तरीके का लुक आया है। मैंने इसको फोल्ड कर दिया और बस हमारा shrug रेडी हो चुका है। बस कॉर्नर्स को फोल्ड करने हैं और कॉर्नर को फोल्ड करने के बाद हमको इस पर लेस लगाना हो तो लेस भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से हमारा लुक रेडी हुआ है। और देखिए फ्रंट में मेरे यहाँ पे पट्टी लगी हुई है फैब्रिक पे, तो यहाँ पे हम पट्टी नहीं लगाएंगे और इस साइड के कॉर्नर को भी अंदर की ओर हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे।
और स्टिच कर लेंगे। नीचे का भी खुला हुआ कॉर्नर हम अंदर की ओर स्टिचिंग कर लेंगे और इस सब पे आप फ्रंट में लेस लगा सकते हो अपने हिसाब से, अगर आप सिंपल फैब्रिक पे बना रहे हो। यहाँ पे लेस है पहले से तो मैं नहीं अटैच कर रही हूँ। तो चलिए इसका एक और ड्रेस के साथ वेयरिंग लुक देख लेते हैं। तब तक आप चैनल को SBSCRIBE कर लीजिएगा अगर आप चैनल पे नए हो और ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो। और इसके बाद ये देखिए हमारा जो दोनों होल है उसमें हम अपने हाथ को डालेंगे और हमारा shrug रेडी हो जाएगा। बहुत ही आसान है, आप किसी भी सिंपल फैब्रिक से बना सकते हो। तो चलिए देखते हैं इसका डेनिम के साथ लुक कैसा आया है। तो देखिए डेनिम के साथ भी इसका लुक बहुत ही प्यारा लग रहा है। इसको आप ड्रेस या फिर धोती स्कर्ट किसी भी चीज़ के साथ वेयर कर सकते हो। तो कमेंट करके बताइएगा कि ये shrug का ट्यूटोरियल आपको कैसा लगा। एंड हाँ गाइस, चैनल को SBSCRIBE करना नहीं भूलिएगा क्योंकि आप सभी के लिए मैं इस तरीके के डिज़ाइंस लेकर आती हूँ। तो देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे हम, तब तक के लिए bye and take care guys.